साथियों नमस्कार, मैं कुमार संतोष यादव आप सभी लोग का इस चैनल MLT NEWS पर स्वागत करता हूं। Lab technician की भर्ती से संबंधित सूचना विज्ञापन, जिसमें Lab technician की योग्यता diploma in medical lab technology या CMLT रखने वाले लगभग सैंतालीस पदों पर भर्ती हेतु विज्ञापन जारी किया गया है। यह सरकारी भर्ती है। साथ ही इसमें आप सब लोग को सैलरी के बारे में जानकर बहुत प्रसन्नता होगी। एक आकर्षक सैलरी स्वास्थ्य विभाग के द्वारा दिया जा रहा है। मतलब उन साथियों ने जिन्होंने डिप्लोमा किया हुआ है इन मेडिकल लैब टेक्नोलॉजी और उस राज्य के Paramedical Council से रजिस्टर्ड भी हैं, उनकी इतनी बेहतरीन सैलरी उनको दी जा रही है कि जिसका कोई आप अनुमान ही नहीं लगा सकते। आप लोगों से एक आग्रह और भी है कि प्लीज़ चैनल को subscribe कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और शेयर जरूर कीजिएगा। शेयर कीजिएगा और शेयर करने के बाद और पूरा वीडियो देखने के बाद ये निर्णय जरूर लीजिएगा कि भविष्य में क्या करना है। हम समस्या भी बताते हैं और उसका समाधान भी बताते हैं, क्योंकि मेडिकल लैब टेक्नोलॉजी से संबंधित वीडियो बनाए जाते हैं, तो प्लीज़ स्किप नहीं कीजिएगा। आपके भविष्य से जुड़ा विज्ञापन भी है, सवाल भी है और उत्तर भी आपके पास ही है। चलिए स्टेप बाय स्टेप पहले विज्ञापन के बारे में जानते हैं, फिर समाधान, समस्या के बारे में जानेंगे। Lab technician यूट्यूब भी अर्थात अस्थायी आधार पर, ये भी परमानेंट एम्प्लॉयमेंट नहीं है, परमानेंट नौकरी नहीं है। और, और क्वालिफिकेशन क्या मांगे, DMLT, CMLT, सैंतालीस पोस्ट। आइए जानते हैं कहाँ ये vacancy है। उसके बाद हम अच्छा सीधे हम चलते हैं सैलरी के ऊपर। सैलरी, आहा, Lab technician की सैलरी आठ हजार छह सौ पच्चीस रुपया प्रति माह दिया जाएगा। ये एक हास्यास्पद, हास्यास्पद स्थिति है कि लैब टेक्नीशियंस के साथ में ऐसा क्यों किया जा रहा है, ये समझ से बाहर है। अब यहां देखेंगे एमबीबीएस छप्पन हजार, Lab technician आठ हजार छह सौ पच्चीस के आठ हजार छह सौ पच्चीस रुपये में जीवन का निर्वाह कर पाना आसानी होगी। आइए जानते हैं कि ये हास्यास्पद स्थिति कहाँ की है और किन, किस राज्य के द्वारा ये भद्दा मजाक किया जा रहा है Lab technician के साथ में। कार्यालय मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी डूंगरपुर राजस्थान। मैं पहले भी इस तरह की वीडियो बना चुका हूं जिसमें मैंने सैलरी को लेकर के जो है बात रखी थी और आप सभी लोग से आग्रह किया था कि प्लीज़ कुछ न कुछ स्टेप जरूर लीजिए। चौदह चार दो हज़ार बाईस को विज्ञापन जारी किया गया है। मैं विज्ञापन कब जारी किया गया, आपको कैसे आवेदन करना है उस पर बात बिल्कुल नहीं करूंगा। मैं प्रमुख तौर पे बात करूंगा आठ हज़ार छह सौ पच्चीस रुपये की सैलरी पर। सैंतालीस पोस्ट है भाई साहब, सैंतालीस पोस्ट है, आठ हज़ार छह सौ पच्चीस, मतलब ये एक मजदूरी भी नहीं दे रहे हैं। एक मजदूर जो होता है लेबर, उसको भी पाँच सौ रुपया पर डे का मिलता है।
तो उसके हिसाब से भी अगर देखा जाए तो पाँच सौ रुपये के हिसाब से पाँच तीन पंद्रह तीस दिन का जो है पंद्रह हज़ार रुपये बनता है। ये तो इन्होंने जो है एकदम मजाक बना कर रखा हुआ है lab technician के साथ में। और, और सबसे अच्छी बात इसमें और क्या होगी कि बहुत सारे साथी इस विज्ञापन को देख करके अप्लाई भी करेंगे और जॉब भी करेंगे, जा करके ज्वाइन भी करेंगे और फिर बाद में कहेंगे कि अरे अच्छी सैलरी नहीं मिल रही है। तो भैया जागो, इससे भी बुरी स्थिति हो सकती है। सात हज़ार, आठ हज़ार, सात हज़ार, छः हज़ार पे भी आ सकते हैं आप सब लोग ऐसा, क्योंकि अगर आठ हज़ार छः सौ पच्चीस रुपये पे लोग ज्वाइन करेंगे तो सरकार को क्या बुरा है, वो तो चाहेगी कि कम से कम सैलरी में जो है लोग काम करने को तैयार हो जाए। तो अपने रेपुटेशंस को जो है आप अपने वैल्यू को, को खुद से गिरा रहे हैं। अगर अब ये हो गई प्रॉब्लम, समस्या का समाधान क्या है? समाधान मैं आपको बताता हूँ। समाधान एक ये है कि अगर आप जिस भी राज्य में हैं आप पहले अपने संगठन के साथ में जुड़िए। मैं तो कहता हूँ JFMLT India जो राष्ट्रीय संगठन है उसके साथ जुड़िए और पत्राचार सरकार को किया जाए कि आठ हजार छह सौ पच्चीस रुपये की सैलरी पर कोई भी lab technician ज्वाइन नहीं करेगा। अगर आप इस तरह का कार्य करते हैं और ज्वाइन नहीं करते तो सरकार को मजबूरी बस सैलरी बढ़ानी पड़ेगी। परंतु अगर लोग छह हजार दो सौ पच्चीस रुपये में, छह हजार आठ सौ पच्चीस रुपये में भी ज्वाइन कर लेंगे तो सरकार को कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आप आठ हजार छह सौ पच्चीस में मजदूरी करते रहिए। तो भैया जागिए और प्लीज शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग तक पहुंच सके और उनको जगाइए कि आठ हज़ार छः सौ पच्चीस रुपये की सैलरी पे नहीं ज्वाइन करना है। साथ ही संगठन के माध्यम से सरकार को पत्र लिखा जाए कि आठ हज़ार छः सौ पच्चीस रुपये कोई भी Lab technician ज्वाइन नहीं करेगा, इसलिए सरकार इसलिए सैलरी को बढ़ाया जाए। बहुत बहुत धन्यवाद।